नमस्कार सैजिटेरिस, सैजिटेरिस सेने घनूरासी, मैसुरेस को ट्रिपल आसें भी टेरो से तो आज हम सैजिटेरिस सेने घनूरासी के लिए जर्नल रिडिंग करेंगे रिडिंग जर्नल होने के कार्ण आप पर रैजोनेट हो भी सकती है नहीं भी हो सकती जिस पर जितने रेजोनेट होती हैं प्लीज आप एक्सेट कर सकते हैं संसाइन, मुंसाइन या नामराशी जिसे भी चाहें आप देख सकते हैं 17 से 24 तब के लिए विकले यह निसापता एक रेडिंग होगी संडेट सेटरडे के लिए रेडिंग होगी और अगर आप परसनल लेटिंग चाहते हैं तो निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेर्स दी गई है वहाँ जापर चेक कीजिएगा कोई भी कन्फूजन डाउट होने पर वर्टसप मैसेज के जरिया तो इसमें सबसे पहले हम तीन कार्ट सापके जो हम मूनोलोजी के मैसेजिज के लिए निकालेंगे कि मूनोलोजी कार्ट के तीन मैसेजिज निकालेंगे कि आपको क्या मैसेज मिल रहे हैं इस सब्ता के लिए आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए चलिए देखते हैं टाइम टू केव रैधर देन टेक यूनिके यूनिवर्जी आपको बताना चाहते हैं आपको मैसेज देना चाहते हैं कि लेने की बजाए आप लोगों को देना देजिए कुछ दान दक्षिना करिए हेल्प कीजिए मदद कीजिए लोगों की गरीबों की मदद कीजिए जितना भी कोशिश हो सके आप जो है चाहे वो फिजिकली मेंटली या फिर एकोनोमिकली जैसे भी पॉसिबल हो सके आप लोगों की मदद कीजिए उनसे लेने की बजाए उनको दीजिए, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे, your dreams need a practical plan, आपके सपने तभी साकार होंगे, जब आप उनको practical सोचेंगे, यह कि सिर्फ सोचने से कम नहीं चलेगा, उनको उनपर work out करेंगे, उनपर मेहनत करेंगे, practically उनको हैंडल करेंगे, practical बनने की जरूरत है, तभी आपके अपने साकार हो सकते हैं और लास्ट हमारा जो है उनिवर्स जी मैसेज देना चाहते हैं वट डू यू नेट टू रिलेज उनिवर्स जी आप से कोश्चन करना चाहते हैं कि आप क्या छोडना चाहेंगे What do you need to release आपको क्या छोडने की जु rating है जो आप आगे बढ़ सके जो आप क्या चाहते हैं University से आप क्या छोडना चाहेंगे क्या चीज आपको ऐसे लग रहे है कि अगर आप इसको छोड देंगे तो आप आगे बढ़ सकेंगे तो युनिवर्सी यही आप से question कर रहे हैं यही आप से पहुचना चाहते हैं कि आप क्या छोड़ने के लिए ready हैं किस चीज के लिए आप agree हैं तो देख लेते हैं इस सब्ता की आपका जो है love life क्या रहेगी युनिवर्सी गाइड में फ्लीज सेजिटेरियस के लिए इस सब्ता की love life कैसे रहने वाली है दा हाइरोफांट एंड टेथ जो भी चीज़ें आपको रुकावट दे रहे हैं बाटम ओट दा डेक बता रहा है जो भी रुकावट दे रहे हैं उन चीज़ों को आपको ट्रांस्फोर्म करना पड़ेगा बदलना पड़ेगा वो आपके घर के मेंबर हो सकते हैं कोई पड़ोसी, कोई रिस्तेदार, कोई दोस्त, कोई कलिक, कोई कोई भी लेकिन जब तक उस जगय को, उस सिचिएशन को या फिर उस जो अप बिजनस को या उन लोगों को जो आपको बादाएं दे रहे हैं आपके, आपको आगे बढ़ने में परेशानी तकलिफ दे रहे हैं तब तक आप अपने प्यार को हासिल नहीं कर पाएंगे जब तक आप अपनी मंजिल को पाएंगे जब आपको लगेगा कुछ चीजों को पाने के लिए कुछ चीजों को आपको छोड़ना ही पड़ेगा उनको खतम करना पड़ेगा तभी आप आगे बढ़ेंगे और आपको किसी सुपिरियर, किसी एलडर किसी गुरू या किसी नौन परसन की मदद लेकर आगे बढ़ना है क्योंकि अगर आप उनकी मदद लेते हैं आगे बढ़ते हैं तो ये रिस्ता आपके लिए सॉल मेट हो सकता है सॉल मेट और काइंड हो सकता है और आपको इसमें जो है स्पिरिच्वल grow करने की जुरूरत है क्योंकि रिष्टा लग रहा है कि काफी negative phase से होकर गुजरा है तो तब ही तो ये रिष्टा strong और मजबूत होगा जब आप इसमें healing करेंगे meditation करेंगे तब ही इसमें मजबूती आएगी और रिष्टा आगे बढ़ेगा तो angel messages देख लेते हैं प्लीज अपने आखे बंद किजिए लंबी गहरी सांस लेजिए और अपने अंतरात्मा से यह निके clearly अपने आप से पूछिए कि आप क्या जानना चाहते हैं क्या जवाब आपको चाहिए तो angels आपको answer देंगे इसके लिए आपको 10 second का time दिया जाता है आपका समय शुरू होता है अब तो आपका समय पूरा हुआ angel messages देख लेते हैं कि युनिवर्ची आपको angel आपको क्या संदेश देना चाहते हैं let go उन चीजों को जाने दीजिए जो आपको बाधाएं दे रही हैं अगर आप उन से चिपके रहे तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे उन चीजों को आपको छोड़ना ही पड़ेगा अलविदा करना ही पड़ेगा जो आपके लाइफ में रोड़ा अठका रही है not the right time ये अभी सही समय सही वक्त नहीं है आगे क्योंकि अभी जो परिशानिया तकलिफ हैं आपकी लाइफ में आ रही है आप परिशान हैं दुखी हैं आपका समय अभी समय अच्छा नहीं चल रहा है और अभी within the next few months कुछ सब्ता तक ऐसा चल सकता है कुछ सब्ता के बाद धीरे धीरे करके जब आप उन चीजों को छोड़ देंगे जो आपके रस्ते में रुकाउटे परिशानिया दिक्कते दे रहे हैं चाहे वो रिस्ता हो सकता है कुछ और चीज़ हो सकती है जब तक आप उनको ट्रांसफोर्म बदलेंगे नहीं तब तक आपका समय सही नहीं आएगा तो सही समय लाने के लिए उन चीजों को छोड़ना पड़ेगा और उसके लिए आपको धीरे धीरे करके एंजल आपको बताना चाहते हैं के समय कुछ सब्ता और लग सकते हैं आपको आगे बढ़ने में अगर आप पॉजिटिव होंगे उन चीजों को ट्रांसफोर्म करेंगे उनको जाने देंगे बदलेंगे तो धीरे धीरे करके कुछ समय के बाद कुछ सब्ता के बाद आप का जो है बुरा वक्त खतम होगा और धीरे धीरे करके पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगा तो आज के लिए इतना ही फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं अगर वीडियो सही लगती हैं अच्छी लगती हैं तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें कमेंट्स करना बिलकुल न भूले इससे मॉटिवेशन मिलता है और वीडियो बनने में आसानी होती है ये आज मेरी पहली रिडिंग है मैसेजिज की अलग से मैसेजिज की तो आई होप आपको पसंद आएगी अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें कमेंट्स करना बिलकुल न भूले ताकि मैं फिर ये वीडियो लेकर आऊ और आप आगे बढ़ते रहें अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज आएगे कमेंट्स करें हपी रहें, खुछ रहें नमस्ते, थेंक ये सो मच